नमस्कार हमारे खास कारिक्रम एक नजर इधर में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ रुतु भंडारे अपने इस खास कारिक्रम में हम उन्सामाजरे का मुद्दो को उठाते हैं चुन से लगातार जनता जूचती है और जनता की तरफ से जम्मेदारों से पूछते हैं सवाद श्रिक्षा को लेकर सरकार की तरफ से कई तरह की योचनाय चलाई जा रही हैं उसके बाद भी जब जिम्मेदार किसी भी मामले को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाते और लापारवाही बरतते हैं तो स्कूल के चात्रों को ही आगे आकर अपनी आवाज उठानी पड़ते है एक ऐसा ही मामला गरियाबंद के माध्य में एक शाला हरती से सामने आया है जहां लंबे समय से श्रिक्षा की कमी को लेकर स्कूल के चात्र कई बार जिम्मेदारों से श्रिकायत कर चुके हैं लेकिन जब जिम्मेदारों ने मामले पर कोई सुद नहीं ली तो चात्रों को ही एक श्रिक्षक के भरोसे ही चल रहा है जबकि इस स्कूल में 102 चात्र है। पड़ती है। तो भूला साहू जब जनप्रती निदी जलाशिक्षा अधिकारी और भी बाकी बड़े अधिकारी उसको अगर संग्यान में मामला आ चुका है तो उन्होंने क्या कुछाश्वासन दिया। जी सिख्षे भाग के कुछ कर्मचारी यहां इसकूल में पहुंचे थे और उन्होंने बच्चों पालक वासन दिया। इसकूल में निकार दिया जाएगी और पालकों के जब तक फिकषक्षक करना पड़ा रख इक सिक्षक्राशन को खुद से नहीं पता था कि सिख्षको की कमी है शात्रों को प्रदर्शन करना पड़ा। जी लगातार सिक्षकों को लेकर गरिया बंजिला में भारी कमी है और लगातार संकूल समवन्याक के माध्यान से अबद कराया जाता है जिसके वाजूद प्रसासन इस पर कोई ध्यान नहीं देते और यहीं हाल होता है तो भोला साहु जानना चाहेंगे अपसे कि बच्चे लगाता कब से इस मामले से जूच रहे हैं बोला जी यह जो तस्वीर निकल कर सामने आई है जहां बच्चों ने स्कूल के गेट पर ताला चुड़ दिया हालांकि यह कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी 36 गड़ के बेमेत्रा से इसी तरह की तस्वीरे सामने आई थी जहां छात्रों ने स्कूलों में ताला जड़ दिया था और कई जगा भी ऐसे मामले निकल कर सामने आते हैं स्कूल की प्रशासन की जो लापरवाही के साथ साथ पढ़ेगा इंडिया तभी तो ब भारी सिक्षकों की कमी इस जिले में नजर आएंगे और जब तक यहां सिक्षकों की कमी दूर नहीं होगी लगातारा इसी ही और इसकों में ताला बंदी नजर आएगी बोला जे जिम्मेदारों का काम होता है अपनी जिम्मेदारी निभाना लेकिन जादातर मामलों में देखा गया है कि जिम्मेदार ही अपनी जिम्मेदारी से पल्ला जारते हुए नजर आते हैं कोई बड़ा एक्शन क्यों नहीं लिया जाता जिला शिक्षा अधिकारी क्या कर बड़े बड़े नेता मंद्री शिक्षा के स्तर को सुधारनी की बाते तो बहुत करते लेकिन शिक्षा इसतर तो तब ही सुधरेगा जब जिला या फिर शेत्र के अधिकारी अपनी जिम्मेदारी बखू भी सने बहाएंगे लेकिन कहीं न कहीं स्कूल में 104 चात्र है और एक शिक्षक है ये बड़ा सवाल है कि शिक्षक मजबूर होकर 102 चात्रों को पढ़ा रहा है जाहिर सी बात है कि बच्चों के साथ शिक्षक को काफी भी परिशानी हो रही होगी फिलाल भोला जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया तो आपको बदा दे कि शिक्षक की तैनाती अभी तक हो नहीं पा रही है और इस स्कूल में जब बच्चों का गुस्सा फूट पढ़ा तो उन्होंने स्कूल के गेट पर ताला ही जुड़ दिया और अब हमारे साथ जिला शिक्षक अधिकारी जुड़ गये हैं सबसे पेल तो आपका बहुत स्वागत है डिनन में आप से जानना चाहेंगे क्या मध्य प्रिदेश इस तरह से 36 गड़ इस तरह से शिक्षक का हब बनेगा जहां स्कूल में शिक्षक नहीं है एक शिक्षक ह पढ़ानी को मजबूर है तो एसल जी जब एक शिक्षक है और बाकी दो शिक्षक विमार है क्या आपको नहीं लगता कि पहले से और भी शिक्षक बैक अप में रखने चाहिए अब स्कूल के गेट पे ताला जड़ दिया बच्चों ने बच्चों के भविश्वे के साथ तो खिलवार हो ही रहा है अब क्या कुछ कहेंगे आप यहने सिच्चक विर्सा हमें कर दिया वहाँ पर आज हो गया आजिश्च्चक वहाँ पर ज्वाइन का निकले चला गया लेकिन यह जो तस्वीर निकल कर गरियाबन से सामने आ रही हैं कही ना कहीं उन्हीं योजनाओं पर पलीता लगाते हुए नजर आ रही है स्कूल के बच्चो लगातार सिक्षक की मांग कर रहे दे जहां एक स्कूल में है और आपको बता दे कि 102 चात्र हैं इस दौरान सिक्षक भी कही ना कहीं मजबूर होकर इन 102 चात्रों को बढ़ा रहा था जिसके चलते अभी जिला सिक्षक अदिकारी से भी हमारी बात हुई उन्होंने इस चीज को नकारा है और कहा कि स्कूल में तीन शिक्षक हैं, दो की हालत भी ठीक नहीं है, दो की तबे तभी खराब चल रही है, जोसके चलते एक शिक्षक पर जादा बरड़न आ गया है और उन्होंने और भी कई शिक्षकों की बात की है और इसी पर हमारे साथ रमधन फोन लाइन पर जोड़ गया है, सबसे बाल तो डिनन में आपका बहुत स्वागत है रमधन जी आप से जानना चाहेंगे कि आप 102 चात्र हैं स्कूल में और सिर्फ एक शिक्षक है, इस दौरन पढ़ाई किस तरह से हो रही होगी पढ़ाई नहीं हो पा रही मेडम, इसलिए तो बच्चे जो है तालार बंदी किये हैं उसमें पालक भी सामिल है, हमारे ग्राम के सुरक्षा समिठी, हमारे सरपंच महोड़े सभी जने है कि हमारा ही मांग है कि शिक्षक की ब्यूस्तक की जाए, क्योंकि आध्य सत्र बित चुके हैं तो अभी तक क्या किसी भी अधिकारी के संग्यान में पूरा मामला आया? हाँ, हम लोग किये हैं गरियावन जा करके क्या कुछ आश्वासन मिला है आपको? एक हपते के बाद हम लोग तत्काल ब्यूस्तक कर रहा हैं शिक्षक का ऐसा बुला गया लेकिन कुछ भी नहीं किया, तीन-चार बार हम लोग प्रयाज की हैं क्लेक्टर महदै से, शिक्षक अधिकारी से अभी हमारी जिला शिक्षक अधिकारी से बात हुई, उन्होंने कहा कि जो इस स्कूल में तीन शिक्षक तैनात हैं, उनमें दो की हालत अभी खराब बताई जा रही है, काफे बिमार बताई जा रहे हैं, जिसके चलते एक शिक्षक पे बड़न आ गया, उन्होंने कहा कि जिला शिक्षक अधिकारी ने खुद आकर वहां पर संग्यान लिया थे, इस मामले का, नहीं लिया है, चलिए रामधर जी, आपका हमारे साथ जोड़ने के लिए बहुत श्रुक रिया, तो यह तस्वीर है, आपको उच्छत तज़गर के गरिया बंद की दिखा रहे हैं, जहां आपको बताते चले कि शिक्षक को लेकर सरकार की तरफ से कई तरह की योजनाय चलाई जाती हैं, उसके बाद भी जब जिम्मेदार किसी भी मामले को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाते, और लगातार लापरवाही बरते हैं, अपनी जिम्मेदारी से पल्ला चारते है तो स्कूल के चातरों को ही आगे आकर अपनी आवाज उठानी पड़ती है, एक ऐसा ही मामला गरियबन के माध्य में करशाला हर्दी से सामने आया है, जहां लंबे समय से शिक्षक की कमी को लेकर स्कूल के चातर कई बार जिम्मेदारों से शिकायत कर चुके हैं, लेकिन स्कूल के गेट पर ताला जड़ दिया। है, एक सिक्षकी होनी नहीं चाहिए था, यहां के जो प्रसासन है वो पंगू हो गया है, और जितने भी सिक्षा अधिकारी है, उनको एक सिक्षकी की विद्यालग पहले देखना चाहिए, बच्चे के जीवा भविस्व को अंधकार में नहीं करना चाहिए, सरकार बदली है है, पहली बार सामने नहीं आए, इससे पहले भी कई बार सामने आ चुके हैं, तो कोई सक्त कदम या सक्त एक्षन क्यों नहीं उठाया जाता है? यह सब सरकार जो है सापना सब सुकृत करती है, उठीन से सब चिस सुकृत रहता है, लेकिन जो इस्तानी अधिकारी बीओ और ढीओ होता है, इनकी जिम्मेदारी पहले है, समय समय पर जीले और उपर इसससर की बैठाक होती है, उनको बताना चाहिए और मुरली धर जी एक्सर देखा गया है आभी भी जिम्मेदार अपनी जिम्मेदारियों से पल्ला जाड़ते हुए नजर आ रही है यहां के जो वर्तमान भी धायक है उनके भी बहुत बड़े दोस है इसमें जी चलिए मुरली धर जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुकरिया तो यह तस्वीरे आपको 36 गड़ के गरिया बंद की दिखा रहे हैं जहां आपको बता दे कि आज स्कूल के गेट पर खात्रों ने कुसाइट खात्रों ने ताला जुड़ दिया कई बार वो जिलाशिक्षा अधिकारी और अधिकारियों जिलाशिक्षा की मांग को लेकर शिकायत कर चुके थे जुसके बाद शिक्षा अधिकारी ने अभी तक संग्यान मामले में नहीं लिया है और शिक्षा की मांग को लेकर जब गुसाइट खात्र और परिजन उने अ पर ताला जुड़ दिया था तो इससे आप साफ अंदाजा लगा सकते हैं क्या इस तरह से 33 गड़ शिक्षा का हब बनेगा हमारे खास कारिक्रम में फिलाल वक्त एक छोड़े से ब्रेक का जोल्था जरूंगे अब रुख करते हैं रायसेन का जहां अब्दुल्ला गंज तैसील के ग्राम नूर गंज में उल्टी दस्त से मौतों का सलसला थमने का नाम नहीं ले रहा गाउं में बीते चार दिन में तीन लोगों की मौत हो चुकी है जब कि सौ से जादा ग्रामीन पे मार बताए जा रहे हैं तो आपको बता दे कि शुकरवार की देर रात भी एक व्रद की उल्टी दस्त की शिकायत के बाद मौत हो गए ये स्थिती तब है जब दो दिन से प्रशासनिक अमला स्वास्तेवभाग और लोग स्वास्तेवभाग का अमला गाउं में डेरा डाले हुए बैठा है ग्रामिनों का कहना है कि गाउं में लंबे समय से दूश्रे तरपानी आ रहा है उसी के चलते दूश्रे तरपानी से खाना भी बनाते हैं जो से गाउं के लोगों की लगातार तबित खराब हो रही है जेगा पग्यार चलता रहा वहां पर और जूश भी दिया नली के द्वारा फिर ना आट नो वज के करीब बहुत चांत हो गया स्वास्तवार ने कल भी घर गर जाकर जाच की और आज पूने टीम बढ़ा दी गई है और पूने पूरे गाउं का परिक्षन किया जा रहा है और हमारी तेसरदार एजनिम साब से बात हुई कि उसका कारण निकल के आया है जो कि पीएची डिपार्टमेंट को उसे नल जल योजना है उसको दुरुस्त करना है कहीं से लीकेज नहीं हो ताकि इसकरे से लोग जो प्रभाविद नहीं हो और इसी पर जादे जौन कारिकले हमारे साथ समवादाता पवन सिलावत फोन लाइन पर जुड़िये हैं पवन आपसे पूरा मामला विस्तार से जानना चुहेंगे जहां पिछले चार दिन में तीन लोगों की मौत हो चुकी है जी आपको बता दो अब्दुल्ला गंज पैसील के ग्राम नूर गंज में दूसित पानी पीने से लोग हो रहे हैं बीमार उल्टी दस्त का सिलसला कई तनों से चलता आ रहा है मगर अभी तक ना तो नगर ग्राम पंचा तो और नगर में किसी प्रकार का कोई शहियो किया जा रहा है उस दूसित पानी पीने से कई लोग बहुत बीमार हो रहे हैं तीन लोगों की मौत हो चुकी है तीन लोगों की मौत होने के बाद सासन की आखे अब खुली है जब उन्होंने वहां का पानी दूसरी पानी को दूसरी जगह पंद कराकर दूसरी जगह से पीने का पानी पहुचाया जा रहा है जिससे कि अभी भी लोगों में काफी एक भै बना हुआ है जिससे पानी पीने में बीमारियां हो रही है और स्वास्त बहात का जितने भी अधीकारी डाक्टर होते हैं उन्होंने नूर गंज में अपना तेरा जमा रखा है अगर फिर भी मोते होती जा रही है दूस्त पानी को पीने से तो पवन कितना समय हो चुका है ये दूस्त पानी को आते हुए दूस्त पानी पीने कई दिनों से चला चला तो क्या किसी अधीकारी के संग्यान में पूरा मामला आया है अभी तक पवन फिलाल स्वास्ते विभाग का क्या कुछ कहना है? क्या ये पहले भी इस तरह गंदे पानी से मौतों के सलसले की बाते सामने आई हैं? क्या दूसरत पानी पीने की वज़े से जो बिमारी हो रही है ये डॉक्टर की रिपोर्ट में सामने आया? अभी तक किसी डाक्टर की रिपोर्ट मा ये दूर्शित पानी पीने से मौत होने का मामला सामने डाक्टर द्वारा अभी तक नहीं किया गया जबके स्वास वागती जितनी वी डाक्टर होते हैं उन्होंने तेरा जमा रखा है मगर आज तक और अभी तक कोई खुलासा नहीं हो पाया दूसित पानी पीले से मोथ होने का चलिए पवन आपका हमारे साथ जोड़ने के लिए बहुत शुक्रिया तो आपको बता दे कि राय सिंजला के अबदुल्ला गंज तहसील के ग्राम नूर गंज में उल्टी दस्त से मोतों का सलसला थमने का नाम नहीं ले रहा गाउ में बीते चार दिन में तीन लोगों की मोत हो चुकी है जबकि सौ से ज़ादा ग्रामीन बेमार है तो वही शुक्रवार की देर रात भी एक वरत की उल्टी दस्त के शिकायत के बाद मोत हो के ये स्थिति तब है जब दो दिन से प्रशासनिक अमला स्वास्ते विभाग और लोग स्वास्ते विभाग का अमला गाउ में डेरा डाले हुए बैठा है ग्रामीनों का कहना है कि गाउ में लंबे समय से तुक्षित पानी आ रहा है जिसके चलते लोग बिमार पड़ रहे हैं और उनकी मौते हो रही है लेकिन आपको बता दे कि जो डॉक्टर की तरफ से रिपोर्ट आई है रिपोर्ट में इस तरह का कुछ भी खुलासा नहीं हुआ इसेन जिले की दिखा रहे हैं जहार आईसेन जिले के अब्दुला गंज तहसील के ग्राम नूर गंज में उल्टी दस्त से मौतों का सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा गाउ में बीते चार दिन में तीन लोगों की मौत हो चुके है जब की सौ से ज़ादा ग्रामीन बिमार बताय चा रहे हैं शुक्रवार की देर राद भी एक वृत की उल्टी दस्त की शुकायत के बाद मौत हो चुके है आपको बता दे कि ये स्थिती तब है जब दो दिन से प्रश्रास्निक अमला स्वास्त विभाग और लोग स्वास्त विभाग का अमला गाउ में डेरा डाले हुए बैठा है कि ग्रामीनों का कहना है कि जो बिमारी फैल रही है लगातार और उल्टी दस्त की वो दूशत पानी की वज़य से है लेकिन डॉक्टर की रिपोर्ट में अभी इस तरह का कुछ भी खुलासा नहीं हुआ तो आपको बता दे कि राइसे निजले के अबदुल्ला गंज रहे तहसील के ग्राम नूर गंज में उल्टी दस्त से मौतों का सलसला थमने का नाम नहीं ले रहा इससे पहले पिस तरह के कई मामले सामने आच चुके हैं लेकिन गाउ में बीते चार दिन में तीन लोगों की मौत हो गई है जबकि सौस से जादा ग्रामीन बेमार बताए जा रहे हैं हमारे खास कारेगरम एक नजर इधर में फिलहाल के लिए इतना ही मुझे दीज़े इजाज़त नमसकार